पीटीओ की जो रिक्वायरमेंट है ये देख लो दोस्तों, 45 से 60 एचपी के ट्रैक्टर में बड़े आराम से ये Super Seeder चलने वाला है। और पर आप ये पैनल देख रहे हैं, ठीक है ना दोस्तों, इससे क्या होगा, जो मिट्टी चीमट मिट्टी चिपकती है ना, तो ये उनको जो है वहीं की वहीं नीचे गिरा देगा, जिससे आपका सीड वगैरह प्रॉपर जाएगा।
और यहाँ अब
गियर बॉक्स देने का फायदा क्या है दोस्तों, कई ट्रैक्टरों के अंदर आरपीएम कम होते हैं, 750 हज़ार, तो उसके लिए कंपनी ने दो गियर ड्राइव इसके अंदर ऑफर किए हुए हैं, जिससे आप।
अपनी सहूलियत के हिसाब
नमस्कार दोस्तों, हमारे किसान भाइयों को अब हो गई है भैया समय की कमी और हर काम करना चाहते हैं स्पीड और जल्दी से। तो दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हुए हैं Maschio कंपनी की तरफ से आने वाला शानदार Super Seeder, जिसको दोस्तों ऑपरेट करती है जर्मनी की सबसे ज़्यादा लीडिंग ब्रांड कंपनी। दोस्तों इसकी खूबियों के बारे में बात करेंगे और बताएंगे कि ये जो Super Seeder है अन्य कंपनियों से क्यों भिन्न है। और भैया Maschio ऐसा वैसा ब्रांड नहीं है, अल्टीमेट ब्रांड है। जैसे फ़ोन में आईफोन चलता है, वैसे Super Seeder में भैया Maschio चलता है। सीधा बात करते हैं मुद्दे की। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों हम इसके ब्लेडों से, क्योंकि हमारी मिट्टी है भैया हार्ड और ब्लैक, ठीक है ना, हार्ड सॉइल हमारे यहाँ की मिट्टी है। तो ब्लेडों की यदि हम क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर जो है आपको एल जे टाइप ब्लेड मिलने वाली हैं, जो कि पर्लिंग जैसे कामों भी में बेहतर परफॉर्मेंस करती हैं। और यहाँ पर जो है भैया आपको प्योर बोरॉन स्टील की ब्लेड मिलेंगे। बोरॉन स्टील की यदि हम ब्लेडों की बात करें किसान भाइयों, तो जो नॉर्मल लोहा रहता है उसकी तुलना में बोरॉन स्टील की जो लाइफ रहती है ऑलमोस्ट डबल रहती है, ठीक है। साथ ही में यदि हम बात करें इसके लिंकिंग पॉइंट वगैरह की, जो लोअर लिंकिंग पॉइंट है उसके अंदर मजबूती वगैरह का किस तरीके से ध्यान रखा गया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने भाई इसके अंदर जो खीला भी दिया हुआ है, जो अपना गिल्ला भी दिया हुआ है, वो भी कंपनी ऑफर करती है। नट वगैरह की यदि हम बात करें तो हर नट के ऊपर आपको इनका साइज वगैरह प्रॉपर देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे कितने एम एम का नट लगे हुए हैं हर नट के ऊपर देखने के लिए मिलेगा, है ना। साथ ही साथ यदि हम बात करें इसके अपर लिंकिंग पॉइंट यानी कि टॉपलिंग वाले पॉइंट की, तो यहाँ पर जो फ्रेम कंपनी ने बनाया हुआ है बहुत ही हैवी ड्यूटी क्वालिटी का कंपनी ने इसका फ्रेम बनाया हुआ है। और इसके अंदर आपको दो पॉइंट मिलेंगे जो कि आप अपने ट्रैक्टर की आवश्यकता के अनुसार इसको जो है अटैच डिटैच कर सकते हैं। इसके बात करें दोस्तों यदि हम गियर बॉक्स वगैरह की, तो यहाँ पर जो gear box Maschio super seeder के अंदर ऑफर करता है, मल्टी स्पीड का 45 हॉर्स पावर में शानदार परफॉर्मेंस करने वाला आपको जो है इसके अंदर भैया गियर बॉक्स देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ इसके यदि हम बात करें दोस्तों बुश वगैरह की, तो ये जो Super Seeder है मल्टी क्रॉप Super Seeder है, तो यहाँ पर जो आपको बुश वगैरह देखने के लिए मिलेंगे प्योर एल्यूमिनियम के बुश वगैरह देखने के लिए मिलेंगे। और इसका फ़ायदा क्या होगा दोस्तों, इसमें प्योर एल्यूमिनियम के बुश लगे हुए हैं। उसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा, जब इसमें हम फर्टिलाइज़र सेक्शन में फर्टिलाइज़र डालेंगे और सीड सेक्शन में जब सीड डालेंगे तो फर्टिलाइज़र भैया होती है नमक वाली चीज़ है, है ना, नमकीन, तो उससे जो है दोस्तों जंग वगैरह की समस्या आती है, लेकिन एल्यूमिनियम बुश होने से जंग वगैरह की समस्या नहीं आती और लाइफ वगैरह लॉन्ग मिलेगी। साथ ही साथ इसके अंदर जो चाड़े लगे हुए हैं शटक, इसके अंदर आप देख लो स्प्रिंग वाली चाड़े कंपनी ने दिए हुए हैं, जिससे ये जो चाड़े हैं गर्मी ठंडी की वजह से ना तुचकते हैं ना पुचकते हैं। इससे जो दाना है, फर्टिलाइजर है, वो प्रॉपर मात्रा में आपका बरकरार और सही तरीके से जाने वाला है। ठीक है दोस्तों, साथ में हम बात करें इसके सीड और फर्टिलाइजर सेक्शन में एक्यूरेसी वगैरह की, ठीक है, तो यहाँ पर जो है भैया आप इसकी एक्यूरेसी की यदि हम बात करें तो सबसे परफेक्ट एक्यूरेसी जो है आपको फर्टिलाइजर और सीड सेक्शन में यदि कोई कंपनी ऑफर करती है तो वो है भैया मैशियो, जहां पर एक एक एम एम का मतलब बाल बराबर भी ध्यान रख के कंपनी जो है इसका सीड सेक्शन एक्यूरेसी डिज़ाइन करती है। और इसके यदि हम बात करें दोस्तों साइड में यहाँ पर हर एक नट वगैरह की, तो यहाँ से आप नट वगैरह देख लो। हम बात करें इसके टोटल वजन की, तो टोटल वजन आप देख लो नौ सौ पंचानवे के जी यानी कि एक हज़ार किलोग्राम के लगभग इसका वजन है। पीटीयू की जो रिक्वायरमेंट है ये देख लो दोस्तों, 45 से 60 एचपी के ट्रैक्टर में बड़े आराम से ये Super Seeder चलने वाला है। और आप जानते हैं कि कई कंपनी के ऐसे भी ट्रैक्टर आते हैं जो कि 45 एचपी में 30, 38, 35 एचपी की पीडीयू पावर लेके आते हैं और ये जो रोटावेटर है उसमें भी शानदार परफॉर्म करने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों इसकी यदि हम बात करें हर एक चीज़ की, तो इसके अंदर भैया मैशियो खुद का ही प्रोडक्ट लगाता है और प्रॉपर हर चीज़ के ऊपर बैजिंग मिलेगी। पिछले हिस्से में बात करते हैं कि पिछला हिस्सा इसका क्यों खास है, तो पहले तो हम बात कर लें इसके प्लेटफॉर्म की। तो प्लेटफॉर्म आप देख लो कितना शानदार है भाई साहब, बड़े आराम से आप चढ़ो। एक सेक्शन मिलेगा आपको इसका फर्टिलाइजर का, एक सेक्शन मिलेगा आपको इसका सीड का। अपनी आवश्यकता अनुसार आप जो है फर्टिलाइजर सेक्शन में फर्टिलाइजर डालें, सीड सेक्शन में सीड डालें। साथ ही में थोड़ा बहुत सीड यदि कभी बच जाता है तो यहाँ से भैया ये रबड़ वगैरह खोल के आप इसके सीड्स वगैरह को निकाल सकते हैं, है ना दोस्तों। तो यहाँ पर हर एक चीज़ का ना जो है बहुत खास तौर से ध्यान रखा गया है। साथ ही साथ हम बात कर लें अब इसके अंदर चाड़ों की, क्योंकि भैया हमारे यहाँ की है भैया हार्ड और ब्लैक सॉइल, जो कि भैया ट्रैक्टर के टायरों को पकड़ लेती है, फिर तो ये डिस्क है। तो इसकी खूबसूरती की यदि हम बात करें तो प्योर बोरॉन स्टील के यहाँ डिस्क लगे हुए हैं और यहाँ पर आप ये पैनल देख रहे हैं, ठीक है ना दोस्तों। इससे क्या होगा, जो मिट्टी चीमट मिट्टी चिपकती है ना, तो ये उनको जो है वहीं की वहीं नीचे गिरा देगा, जिससे आपका सीड वगैरह प्रॉपर जाएगा और चाड़े वगैरह के अंदर जो चोक होने की समस्या है वो आपको बिल्कुल भी देखने के लिए नहीं मिलेगी। साथ ही साथ दोस्तों अब हम इसके बात कर लें रोलर की, तो यहाँ पर जो रोलर लगा हुआ है इसके अंदर भी कंपनी ने हैवी ड्यूटी रोलर लगाया हुआ है। और बेरिंग टू बेरिंग बात करें, हम सिर्फ आपको एक बेरिंग दिखा रहे हैं, यहाँ पर आप ये बेरिंग देख सकते हैं।
कंपनी ने इस बेयरिंग के ऊपर ग्रीसिंग पॉइंट दिया है और ये ऐसा बेयरिंग नहीं है कि सिंगल पॉइंट आपको मिलेगा बेयरिंग के ऊपर, हर एक बेयरिंग के ऊपर आपको प्रॉपर ग्रीसिंग पॉइंट मिलेगा। अब बात कर लें भैया इसके गियर बॉक्स की, इसके अंदर आपको चेन ड्राइव मॉडल मिलेगा या गियर ड्राइव। तो यहाँ पर भैया कंपनी ने जो है इसके अंदर प्योर गियर ड्राइव मॉडल दिया हुआ है, जिससे दोस्तों आप किसी भी तरह की सॉइल में से चलाओ परफेक्ट चलेगा, लंबे समय तक चलेगा और ट्रैक्टर के ऊपर लोड नहीं पड़ेगा, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों अब हम बात करें इसके पीछे जो रोलर लगने वाला है, तो रोलर की अटैचमेंट के लिए आप ये देख रहे हैं यहाँ पर दो एंगल लगे हुए हैं, एक ये लगा है एक वो लगा है। इसमें जो है दोस्तों आप रोलर की अटैचमेंट ले सकते हैं और ये कंपनी करके ही देती है, जिससे आपका फर्टिलाइजर सीड वगैरह बेहतर तरीके से ज़मीन में जाके बेस्ट जर्मिनेशन लेके आ सके। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर बात करें हम इसके स्पैनर वगैरह की, तो इसके अंदर जो स्पैनर साइज लगे हैं वो लगे हैं 10, 13, 17, 19, 22, 24 और 27 के। और जो भी नट इसके अंदर लगा है उस हर नट के स्पैनर साइज कंपनी ने इसके अंदर ऑफर किए हुए हैं, पूरी टूल किट मिलेगी। यहाँ पर यदि हम बात करें इसकी साफ्ट वगैरह की, तो साफ्ट फुल कवर्ड है, ठीक है ना। कई बारी क्या होता है हम धूल डस्ट में चलाते हैं तो ग्रीसिंग वगैरह भी में धूल डस्ट जाती है, जिससे हमारे बार बार ग्रीसिंग करनी पड़ती है, तो फुल कवर्ड दिया हुआ है कंपनी ने ध्यान रखते हुए। यहाँ पर इसके अंदर आप जो है थोड़े बहुत टूल वगैरह की स्टोरेज ले सकते हैं अपनी आवश्यकता के अनुसार। आपको स्पैनर वगैरह रखना है, स्प्रिंग वगैरह रखना है, वो चीज़ें भी जो है आप इसके अंदर रख सकते हैं। और थोड़े बहुत आपको कंपनी ने इसके अंदर जो है देख सकते हैं गियर बॉक्स दिए हुए हैं। अब गियर बॉक्स देने का फ़ायदा क्या है दोस्तों, कई ट्रैक्टरों के अंदर आरपीएम कम होते हैं, 750 हज़ार, तो उसके लिए कंपनी ने दो गियर ड्राइव इसके अंदर ऑफर किए हुए हैं, जिससे आप अपनी सहूलियत के हिसाब से इन गियर ड्राइव को इसके अंदर इंस्टॉल करके 540 स्टैंडर्ड आरपीएम में इस Super Seeder को ऑपरेट कर सकते हो। दोस्तों इस Super Seeder की यदि हम बात करें तो ये जो है दोस्तों 6 फीट का Super Seeder है। इसके अंदर आपको हर तरह के वेरिएंट उपलब्ध देखने के लिए मिल जाते हैं। अलग अलग एचपी के हिसाब से अलग अलग Super Seeder उपलब्ध हैं, आप अपनी अपनी आवश्यकता के अनुसार ले सकते हैं। इसकी यदि आप रेट की जानकारी लेना चाहते हैं, कीमत जानना चाहते हैं, तो अबाउट सेक्शन में हमारा नंबर है, हमें ज़रूर संपर्क करें, इसका हम प्रॉपर रेट बताएंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, फेसबुक से देख रहे हैं तो फॉलो करें और यूट्यूब से देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें। जय जवान जय किसान।